जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे central idea The Road Not Taken. क्या बच्चों, The Road Not Taken की centralidea के बारे में बात करेंगे। तो प्यारे बच्चों हम आपको बता दें जो centralidea होती है बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। तो काफ़ी बच्चों को डाउट ये होगा कि centralidea आखिरकार होती क्या है। तो centralidea का मतलब समझिए, centralidea का मतलब होता है केंद्रीय भाव। क्या बच्चों, केंद्रीय भाव, यानी आपने जो कविता पढ़ी है, आपने जो कविता पढ़ी है उसका सारांश क्या होगा, यानी कि आपके शब्दों में, वही हमारा क्या होता है, centralidea होता है। तो आज हम बात करेंगे क्या, The Road Not Taken chapter की centralidea के बारे में। तो कक्षा नौवीं का है, आप सभी जानते हैं। इसके जो पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी ने इसे कंपोज्ड किया है या फिर लिखा है। तो चलिए देखते हैं इसकी centralidea और समझ लेते हैं लाइन बाय लाइन बच्चों। चलिए आ जाइए, सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करिए आप लोग, देखिए centralidea इसकी। The centralidea of the poem, the centralidea of the poem, यानी कि इस कविता की जो केंद्रीय भाव है, जो centralidea है, The Road Not Taken, The Road Not Taken यानी कि वह रास्ता जिसे नहीं लिया गया, कंपोज्ड बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट, यानी कि जो ये कविता है The Road Not Taken इसे रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी ने लिखा है। Is that, इसकी जो centralidea है कि वन मॉर्निंग यानी कि एक सुबह, समझिए वन मॉर्निंग एक सुबह, एनो वुड, समझिए एक सुबह इन आ येलो वुड मतलब पीत वन में, येलो वुड मतलब होता है पीत वन, पीत वन, समझ में आया ना। चलिए द पोएट फाउंड हिमसेल्फ यानी कि एक सुबह येलो वुड में मतलब यानी कि पीत वन में द पोएट फाउंड हिमसेल्फ यानी कि जो कवि हैं अपने आप को पाते हैं इन अ डिलेमा। डिलेमा मीन्स होता है दुविधा में, डिलेमा मीन्स क्या होता है दुविधा में, यानी कि एक सुबह पीत वन में जो कवि हैं अपने आप को पाते हैं दुविधा में। एज जैसे ही हैड अ रोड, उनके पास एक रोड है, divide in, divide in two in front of him, यानी कि उनके सामने एक रोड है जो दो भागों में क्या बढ़ जाती है, जो दो भागों में क्या डिवाइड हो जाती है। एट लास्ट और अंत में ही choose the road, he choose, देखिए ही चूज द रोड यानी कि वे वह रास्ता को चुनते हैं दैट वाज लेस वॉक्ड यानी कि जिस पर बहुत कम लोग चले हुए होते हैं। लेस वॉक्ड मतलब लेस वॉक्ड ऑन मतलब होता है बहुत कम लोग चले हुए हैं, ठीक है। एंड और इट मेड ऑल डिफरेंसेस, देखिए and it made all the differences और यही उनके जीवन में बहुत बड़ा अंतर बनाता है। And it made all differences, यही उनके जीवन में बहुत बड़ा अंतर बनाता है दूसरों के लाइफ से, ठीक है। अब आगे देखिए हमें कुछ इस कविता में सीखने को मिलेगा। देखिए क्या है, We find our self in such dilemma in in life several times, यानी कि हम अपने जीवन को कई बार इस प्रकार की दुविधा में पाते हैं। हम लोग कई बार ऐसा कंडीशन होता है कि अपने लाइफ को अब इस प्रकार की दुविधा में पाते हैं। जैसे आप नौवीं में हैं, उसके बाद दसवीं में जाएंगे, फिर जब आपको ग्यारहवीं में जाना होगा तो आप वहाँ से चॉइस करेंगे, आप क्या लेंगे, आर्ट में जाएंगे कि साइंस में जाएंगे, कॉमर्स में जाएंगे, वहीं पर आपको क्या चुनना होता है। इसी प्रकार से इन्हीं लेखक ने बताया, we find our self in such dilemma, अगर कभी भी हम अपने जीवन में, अपने लाइफ में इस प्रकार की यानी कि इस प्रकार की कंडीशन से गुजरते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, we have to take decision, हमें डिसीजन लेना चाहिए। क्या हमें डिसीजन लेना चाहिए, which we should take wisely, यानी कि उस डिसीजन को हमें क्या बहुत ही बुद्धिमानी पूर्वक लेना चाहिए, उस डिसीजन को हमें क्या बहुत ही बुद्धिमानी पूर्वक लेना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, ये पूरी centralidea हमने आपको समझा दिया। चलिए एक बार मैं आपको The Roadnottaken, जिसके पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट, इसकी centralidea आपको ऐसे ही भाषा में सुना देता हूँ। जैसे समझिए, यह centralidea, इसमें क्या होता है कि जो कवि होते हैं वो एक पीत वन से गुजर रहे होते हैं और जो पीत वन का रोड होता है, जो रास्ता होता है, कुछ आगे जाने पर दो भागों में डिवाइड हो जाता है। दो भागों में क्या होता है, डिवाइड हो जाता है। तो वहाँ पर जो लेखक होते हैं वो एक दुविधा में पड़ जाते हैं कि मैं किस रास्ते को चुनूं। तो लेखक उस रास्ते को चुनता है जिस पर बहुत कम लोग चले हुए होते हैं। और कवि ने हमें यहाँ पर एक बात सीखने को बताया है कि जब भी हम कभी भी अपने जीवन में इस प्रकार की दुविधा में आ जाएं तो हमें उस रास्ते को चुनना चाहिए जिससे हम बहुत ही बुद्धिमानी पूर्वक ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो प्यारे बच्चों हमने आपको पूरी centralidea समझा दिया है। यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अब इसके आने वाली वीडियो लेक्चर में आपको दिया जाएगा इसके सेकेंड चैप्टर का क्या centralidea दोस्तों। ठीक है, सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, तो प्यारे बच्चों हम मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।